गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Madhya Pradesh employ selection board की तरफ से आने वाली एक न्यू रिक्वायरमेंट के बारे में, जिसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है। इंटरेस्टेड कैंडिडेट ऑनलाइन ही अप्लाई कर पाएंगे। इस रिक्वायरमेंट के बारे में हम बात करेंगे तो आप यहां पर देख सकते हो, मध्य प्रदेश शासन के अकॉर्डिंग स्कूली शिक्षा विभाग के अंतर्गत आपको माध्यमिक शिक्षक और इसी के साथ प्राथमिक शिक्षक, जिसमें विषय शिक्षक और खेल संगीत गायन वादन नृत्य के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपकी रिक्वायरमेंट निकाली गई है, जिसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई 30/1/2023 से कर सकते हैं। सो आज के इस वीडियो में हम इस रिक्वायरमेंट के बारे में कंप्लीट Notification के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे कि इस रिक्वायरमेंट के लिए आपकी क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होने वाली है, एग्जाम प्रोसीजर क्या होगा, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा, आपका सिलेबस क्या होगा, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करने वाला हूं। सो वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों, यह ऑफिशियल Notification Madhya Pradesh कर्मचारी चयन मंडल भोपाल की तरफ से जारी की गई है, जिसके अंतर्गत स्कूली शिक्षा विभाग के अंतर्गत माध्यमिक शिक्षक, जिसमें विषय शिक्षक होंगे, और माध्यमिक शिक्षक खेल संगीत गायन वादन और प्राथमिक शिक्षक खेल संगीत गायन वादन नृत्य के साथ मध्य प्रदेश शासन जनजातीय कार्य विभाग के अंतर्गत माध्यमिक शिक्षक विषय शिक्षक के लिए एवं प्राथमिक शिक्षक खेल संगीत गायन वादन के लिए ऑनलाइन पात्रता यहाँ स्टार्ट हो चुकी है रिक्वायरमेंट 2023, जिसके लिए इंटरेस्टेड कैंडिडेट ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे 30/1/2023 से और आपकी लास्ट डेट होगी 13/2/2023 तक। और इसमें कोई संशोधन करना है तो आप 30/1/2023 से ही स्टार्ट हो चुका है और आपको यहाँ पर संशोधन आप कर पाएंगे 18/2/2023 तक। बाकी आप यहाँ पर देख सकते हो कि आपकी जो पेमेंट लगेगी जनरल के लिए आपको छः सौ रुपये का पेमेंट करना होगा, S C, S T, O B C और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए तीन सौ रुपये का पेमेंट रखा गया है, जो आपको ऑनलाइन करना होगा। इसी के साथ आप यहाँ पर कियोस्क के माध्यम से ऑनलाइन अप्लाई करते हो तो साठ रुपये आपको पोर्टल फीस देने होंगे। इसके अतिरिक्त आपको रजिस्टर्ड सिटीजन यूज़र के माध्यम से लॉगिन करके फॉर्म फिलअप करते हो तो आपको बीस रुपये अलग से पेमेंट करने होंगे। एग्जामिनेशन शेड्यूल की हम बात करेंगे तो आपका एग्जामिनेशन 25/4/2023 मंगलवार से स्टार्ट हो जाएगा। दो पालियों में आपकी एग्जाम होगी। रिपोर्टिंग टाइम आपका सात से आठ बजे होगा। द्वितीय पाली की रिपोर्टिंग टाइम बारह बजे से एक बजे तक होगा। इस एग्जामिनेशन सेंटर में जो टर्म एंड कंडीशन है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। आप एक बार चाहो तो रीड आउट कर पाएंगे। आप यहाँ पर जिस भी रिक्वायरमेंट के बारे में कंप्लीट जानकारी प्राप्त करना चाहते हो, पेज नंबर टू में आने के बाद विषय सूची आप चेक कर लोगे, जिसमें आप यहाँ देख सकते हैं माध्यमिक शिक्षक विषय शिक्षक के लिए अप्लाई करोगे तो उसके बारे में कंप्लीट जानकारी कोड वन सेक्शन में मिलेगी। पात्रता परीक्षा विभागीय नियम और उसका जो भी जानकारी है वो आपको कोड वन में मिल जाएगी। और इसी के साथ माध्यमिक शिक्षक खेल से रिगार्डिंग आप यहाँ पर जानकारी प्राप्त करना चाहते हो तो उसके लिए कोड टू होगी। और माध्यमिक शिक्षक संगीत गायन वादन के लिए चेकआउट करना चाहते हो डिटेल तो कोड थ्री होगी। इसी के साथ और भी आपको जानकारी मिल जाएंगी। तो आप अपने अकॉर्डिंग जिस भी रिक्वायरमेंट के लिए आप यहाँ अप्लाई करना चाहते हो, जिसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको पता करनी है, तो आप उसके कोड के वाइज आप यहाँ पर सारी डिटेल जानकारी प्राप्त कर सकते हो, क्योंकि यह Notification टोटल 56 पेजेस का है।
तो आप अपने अकॉर्डिंग डायरेक्टली आप पेज पर ही जाकर के सारी जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। सो चलिए आज के इस वीडियो में हम एक रिक्वायरमेंट के बारे में बात करेंगे, माध्यमिक शिक्षक विषय शिक्षक के बारे में, जिसका कोड जीरो वन है, जिसके लिए आप यहाँ पर सारी एलिजिबिलिटी एंड क्राइटेरिया यहाँ पर रीड आउट कर पाएंगे। इसी के अकॉर्डिंग जो मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा यही आपका सेम आपको चेकआउट कर पाएंगे बाकी सभी रिक्वायरमेंट्स के लिए भी। बाकी आप यहाँ पर डिटेल जानकारी प्राप्त कर सकते हो कि इसके लिए जो आपकी शैक्षणिक योग्यता होगी वो आपको डिफरेंट क्राइटेरिया में देखने को मिल जाती है। सबसे पहले संबंधित विषय में यदि आपने स्नातक यानी ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखा है, साथ ही साथ प्रारंभिक शिक्षा में दो वर्षीय का डिप्लोमा है, इसके अतिरिक्त आपका समकक्ष डिग्री है, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। इसके अलावा यदि आपके पास संबंधित विषय में कम से कम पचास प्रतिशत अंकों के साथ आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखा है, इसी के साथ शिक्षा शास्त्र में एक वर्ष का बीएड कंप्लीट कर रखा है, तो आप इस रिक्वायरमेंट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। इसके अलावा यदि आपके पास संबंधित विषय में कम से कम पैंतालीस परसेंट मार्क्स के साथ आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखा, इसी के संबंध में समय समय पर जारी राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के विनियमों के अनुसार शिक्षा शास्त्र में यदि आपने स्नातक उपाधि बीएड की डिग्री ले रखी है तो आप यहां पर अप्लाई कर पाएंगे। इसके अलावा और भी आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं जो आप यहां पर देख पाओगे। सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हो कम से कम आपके पास पचास प्रतिशत अंक के साथ हायर सेकेंडरी का एग्जामिनेशन आपने कंप्लीट कर रखा, इसी के समकक्ष तथा प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में चार वर्षीय का आपने स्नातक यानी बी एल एड कंप्लीट कर रखा है, तो आप इस रिक्वायरमेंट के लिए अप्लाई कर पाओगे। और भी आपको दो ऑप्शंस यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर बात करते हैं जो आपको यहाँ पर परसेंटेज देखने को मिल जाती है, कैटेगरी वाइज छूट भी आपको मिल जाएंगी। आरक्षित वर्गों जैसे कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अत्यंत पिछड़ा वर्ग दिव्यांग व्यक्तियों के लिए अभ्यर्थियों आप यहाँ पर देख सकते हो पाँच प्रतिशत का आपको यहाँ पर छूट मिल जाएगी आपके मार्क्स में। इस रिक्वायरमेंट में आपकी पेमेंट स्केल क्या होगी जानकारी आप यहाँ देख सकते हो। माध्यमिक शिक्षक के लिए न्यूनतम वेट पेमेंट आपको बत्तीस हज़ार आठ सौ प्लस महंगाई भत्ता आपको यहाँ पर दी जाएगी। इस रिक्वायरमेंट में आपका एग्जाम का प्रोसीजर क्या होगा यहाँ पर आप देख सकते हो। टोटल आपको डेढ़ सौ नंबर के क्वेश्चंस होंगे, ढाई घंटे का आपको समय दिया जाएगा। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे जिसमें आपको एक क्वेश्चन के चार ऑप्शंस मिलेंगे, प्रत्येक एक सही उत्तर के आपको एक नंबर मिलेंगे और आप यहाँ पर चार आंसर गलत करते हो तो आपका एक मार्क्स काट लिया जाएगा। इसी के साथ आप यहाँ पर डिटेल देख सकते हो जिसमें सामान्य हिंदी, सामान्य अंग्रेजी के आपको यहाँ पर क्वेश्चंस मिल जाएंगे आठ और पाँच, सामान्य ज्ञान, सामाजिक घटनाक्रम, तार्किक एवं अंकित योग्यता के क्वेश्चंस आपको साथ मिलेंगे और शिक्षा शास्त्र के रिकॉर्डिंग जो क्वेश्चंस होंगे आपको दस मिलेंगे। टोटल तीस क्वेश्चंस ये आपको सभी कैंडिडेट के लिए मान्य होंगे। इसी के साथ अगर आप जिस भी सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर विषय वस्तु में अप्लाई करते हो, जैसे कि हिंदी भाषा के लिए अप्लाई करते हो तो एक सौ बीस क्वेश्चंस होंगे, इंग्लिश भाषा के लिए अप्लाई करते हो तो एक सौ बीस होंगे। आपको विषय वस्तु देखने को मिल जाएगी। जिस भी आप यहाँ सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करते हो टीचर के लिए तो आप यहाँ पर टोटल आपको एक सौ बीस क्वेश्चंस होंगे सब्जेक्ट वाइज जो आपको यहाँ पर देने होंगे उसके आंसर। बाकी आपको मैं बता दूं कि इस रिक्वायरमेंट के रिगार्डिंग आपकी क्या एग्जामिनेशन सिलेबस रहने वाली है, सारी जानकारी आप इसी PDF में देख सकते हो, जिसमें आप देख सकते हो हिंदी में क्या लैंग्वेज में किस टाइप के क्वेश्चंस होंगे, इंग्लिश में किस टाइप के क्वेश्चंस होंगे, सारी जानकारी आपको अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग यहाँ पर सारी जानकारी देखने को मिल जाती है। तो आप इंटरेस्टेड उस रिक्वायरमेंट में अप्लाई करने के लिए तो आप यहाँ पर सिलेबस को भी चेकआउट कर सकते हो। इसके अकॉर्डिंग आप अपने एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करोगे तो आपका यहाँ पर चांसेस है कि आपका सिलेक्शन यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। सो दोस्तों ये सारी जानकारी मैंने आपको माध्यमिक शिक्षक विषय टीचर के लिए आपको यहाँ पर बताई है। बाकी आप यहाँ पर और भी सारी Notification को चेकआउट कर सकते हो, जैसे कि माध्यमिक शिक्षक खेल के रिकॉर्डिंग आप यहाँ पर सारी जानकारी प्राप्त करना चाहते हो तो उसके बारे में डिटेल जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। सो गाइस यह थी कंप्लीट जानकारी। बाकी आपको मैं बता दूं ऑनलाइन अप्लाई आप कैसे कर सकते हो उसका स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर आपको इस PDF में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर मैं आपको बता दूं इस रिक्वायरमेंट से रिलेटेड जब आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होगा तो मैं आपको एक वीडियो प्रोवाइड करूंगा जिसमें मैं आपको रजिस्ट्रेशन से प्रिंट तक का कंप्लीट प्रोसीजर बताने वाला हूँ। सो तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको जल्द से जल्द Notification मिल जाएगी। यहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर की बात करेंगे तो आपको यहाँ पर टोटल 17 एग्जामिनेशन सेंटर मिल जाएंगे। आप यहाँ पर चार परीक्षा सेंटर का सिलेक्शन करने का आपके पास प्रेफरेंस होगा जो आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर 17 परीक्षा केंद्र आपको देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों यह थी इस रिक्वायरमेंट के रिगार्डिंग कंप्लीट जानकारी। बाकी आपको डिटेल से जानकारी प्राप्त करनी है हर एक रिक्वायरमेंट के बारे में तो आप इस PDF को हमारे टेलीग्राम चैनल से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। सो चलिए वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक करने के साथ साथ चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।